असलाम लेको वीवर्स आरवय के स्पोर्ट्स के साथ मैं ही यूसफ खान लशारी सो वेलकम बैक टू अनेधर अपडेट ओन नैशनल स्टेडियम कराची काफी दिन हो गए आपको अपडेट शेयर नहीं की तो फाइनली आज आपको अपडेट शेयर कर रहा हूं नैशनल स्ट कराची स्टेडियम के काम के बारे में पता दू और यह जितने भी दोनों स्टेंड्स है इनको फुली तोर पर रिमूफ कर दिया जाएगा मसमार कर दिया जाएगा और उसके बाद प्रोपर तरीके से 25 डेट के बाद यहां पर फुली तोर पर वर्क की इंस्टालेशन स्टा जाएगी और अब आपको मैं एक मीन अपडेट शेयर कर दू जो के कजाफी स्टेडियम लहोर के बार जो कल पाकिस्टान कर्कट बोर्ड के जो चेर्मेंट है मौसा नक्वी साब उनकी जो एक प्रेस कांफरेंस हुई थी और उससे पहले जो मिटिंग हुई थी उसमें क्या बात सामनी आईए के वाले से पाकिस्टान किर्कट बोर्ड ने ये फैसला किया है जो कराची स्टेडियम के रूफ है उसको फुली तोर पर रिमूफ किया जाएगा या टारी यहां पर पूरे के पूरे की तब्दील होगी लेकिन अब ये अपडेट आ रही है कि कुराची स्रीडियम की रूफ है वो पिफॉर चैंपियन ट्रॉफी तब्दील होगी ये फैसला आप देखते हैं कि पाकिसान क्रिकटबों ने जो किया है वो कब तक इस पर अमल जहां वो शुरू होता है और इसी के बात करेंगे और उस टेडियम की जो कंस्ट्रक्शन है उसको भी कंप्लीट करने की कोशिच करेंगे आपको अप्डेट अश्य लगी हो कि इन्शला जैसे नियू अप्डेट्स हैंगी वो भी शियर कर दूँगा थैंक यू